Hi everyone, this is SRIRAM SHARMA, your biology teacher, and welcome to your प्यारा चैनल PHYSiCS bRO। बच्चों, आज के लेक्चर में हम लोग कवर करने वाले हैं CLASS 10 ICSE BIOLOGY का NERVOUS SYSTEM चैप्टर, और इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि NERVOUS SYSTEM क्या होता है, कैसे उसका काम करने का तरीका है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा हाँ, इससे पहले एक बात और, अगर किसी ने इससे पहले के लेक्चर नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन पे मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, तो चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं। देखिए भाई, NERVOUS SYSTEM क्या है। देखिए, हमारी बॉडी में जितनी भी एक्टिविटीज होती हैं, all are regulated by two systems, nervous system and hormonal system. देखो, जितनी भी एक्टिविटी हो रही है, चाहे हंसना, रोना, खाना पीना, चलना, सोना, जगना, बैठना, चलना, बात करना, जो भी कुछ हम कर रहे हैं, everything is regulated by two system, nervous system and hormonal system. ये सिस्टम में से नर्वस वाला फास्ट होता है इन कंपेयर टू हार्मोनल के, मतलब हार्मोनल सिस्टम थोड़ा स्लो, NERVOUS SYSTEM थोड़ा फास्ट होता है। अब बात करते हैं प्लांट्स की। अगर प्लांट के रेफरेंस से बात करें तो प्लांट में NERVOUS SYSTEM नहीं होता, उसमें सिर्फ हार्मोनल सिस्टम होता है जो एक्टिविटीज को कंट्रोल करने के लिए जिम्मेदार होता है। तो क्या समझा आज आपने कि बॉडी की जितनी भी एक्टिविटी है वो दो सिस्टम से कंट्रोल होती है, NERVOUS SYSTEM और हार्मोनल सिस्टम। मेरे ख्याल से इतनी बात समझ में आ गई होगी। आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे जो NERVOUS SYSTEM है इसका काम करने का तरीका क्या है। हमारे पास तीन चीजें हैं, रिसेप्टर्स, सीएनएस, सीएनएस में क्या आता है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, अभी बताएंगे, और होता है इफेक्टर। देखिए, अब हम आपको बता रहे हैं कि NERVOUS SYSTEM कैसे काम करता है। हमारे पास तीन चीजें हैं, एक का नाम है रिसेप्टर, एक का नाम है सीएनएस और एक का नाम है इफेक्टर। क्या होते हैं ये तीनों चीजें, वन बाय वन समझते हैं। रिसेप्टर वो होते हैं जो आपके एटमॉस्फेयर से सेंसेशन को रिसीव करते हैं। सेंसेशन तो समझते हैं ना, संवेदना। ऐसे समझो, देखो मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूं। जैसे मान लो किसी ने मुझको टच किया तो क्या मुझे पता लगेगा? हाँ बिल्कुल पता लगेगा। अगर किसी ने एक कैंडल ली, कैंडल से मेरी फिंगर जलाई तो क्या मुझे पता लगेगा? अरे पता ही नहीं लगेगा, मैं अपने हाथ को वहां से हटा लूंगा। जैसे मान लो ये एक कैंडल है, किसी ने मेरे हाथ को ऐसे जलाया तो मैं एकदम से हटा लूंगा। तो ये किसकी वजह से हो पाया? ये NERVOUS SYSTEM की वजह से हो पाया। होता है ना ऐसा। अब ये कैसे हो रहा है, पूरा सिस्टम क्या है? सबसे पहले मेरे हाथ में ये जो स्किन है, हाथ की स्किन ने एक हीट का स्टिमुलस रिसीव किया। स्टिमुलस मतलब हमारे एनवायरनमेंट में जब भी कोई चेंज होता है ना तो हम उसको स्टिमुलस बोलते हैं। जैसे ठंड लगने लगी मतलब एनवायरनमेंट में टेम्परेचर डाउन हो गया। गर्मी लग रही है मतलब क्या है कि एनवायरनमेंट में टेम्परेचर बढ़ गया। ठीक है, इस तरह की ये क्या है, सेंसेशन है, इनको स्टिमुलस बोलते हैं। सबसे पहले मेरे हाथ की स्किन ने स्टिमुलस को रिसीव किया। किस चीज का स्टिमुलस था? हीट का। कैंडल से जला रहे ना, कैंडल से जला रहे तो हीट का स्टिमुलस मेरे हाथ की स्किन ने रिसीव किया। तो स्किन के पास वो रिसेप्टर होते हैं जो कि आपके स्टिमुलस को रिसीव कर सकते हैं।
फिर वो स्टिमुलस कहाँ जाएगा? रिसेप्टर से वो स्टिमुलस जाएगा आपके सीएनएस के पास। सीएनएस उसको समझेगा। सीएनएस में दो चीजें आती है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। वो उसको अंडरस्टैंड करेगा कि जो ये हुआ ये हुआ क्या, क्या किसी ने जलाया है, अगर जलाया है तो क्या करना चाहिए। तुरंत ये सीएनएस अपना सिग्नल भेजेगा किसके पास? इफेक्टर के पास। किसके पास? इफेक्टर के पास। क्यों भेजेगा कि भाई जल्दी से हाथ को हटा लो वरना हाथ जल जाएगा। अब इफेक्टर कौन होते हैं? इफेक्टर होती हैं आपकी मसल्स, आपकी ग्लैंड्स। मैं आपको थोड़ा सा एग्जांपल से ही समझाता हूं। देखो देखो सीएनएस में काउंट होता है ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। सीएनएस में कौन काउंट होता है? ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, जो एनालिसिस के लिए होते हैं। इफ रिसेप्टर में कौन काउंट होता है? रिसेप्टर में काउंट होती हैं आपकी आईज, जिनके अंदर ऑल्फैक्ट ऑप्टिक रिसेप्टर होते हैं देखने के लिए। ईयर, ईयर के पास जो रिसेप्टर होते हैं वो हेयरिंग और बैलेंसिंग के लिए होते हैं। नोज, नोज के पास जो रिसेप्टर होता है वो होता है ऑल्फैक्शन के लिए। ऑल्फैक्शन मतलब स्मेल करने के, स्मेल का रिसेप्टर कहाँ होता है? नोज के पास। उसके बाद आती है टंग। आपकी जो टंग होती है वो भी रिसेप्टर है, किसके लिए? आपके स्वाद के लिए, आपके टेस्ट के लिए। और उसके बाद आती है आपकी स्किन। स्किन में किस चीज के रिसेप्टर होते हैं? टेम्परेचर के, ठीक है ना, हीट है या कोल्ड है। उसके बाद प्रेशर के, प्रेशर का भी, पेन का रिसेप्टर भी होता है, प्रेशर है, पेन है, टच है, हीट है, इनका रिसेप्टर कहाँ होता है? आपकी स्किन में। तो eye, ear, nose, skin, tongue, ये सब रिसेप्टर ऑर्गन होते हैं, सेंस ऑर्गन होते हैं। इनके पास होते हैं रिसेप्टर्स जो रिसीव कर सकते हैं एटमॉस्फेयर के स्टिमुलस को। फिर सीएनएस क्या होता है? जहां पर ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड होता है जो उस स्टिमुलस को एनालाइज करता है। फिर होते हैं इफेक्टर। इफेक्टर में दो चीजें काउंट होती हैं, मसल्स और ग्लैंड्स। एग्जाम्पल से मैंने आपको क्या बताया कि देखो काम करने का तरीका क्या है NERVOUS SYSTEM का। ये कैंडल है, इसने मेरे हाथ को जलाया तो मैं अपना हाथ एकदम से हटा लूंगा, ठीक है। वो कैसे हुआ? अब वो कैसे हुआ समझो। स्किन ने स्टिमुलस को रिसीव किया, वो भेजा सीएनएस के पास। सीएनएस ने उसको समझा कि हाँ भाई कोई बदतमीज प्राणी है, तुम्हारा हाथ जला रहा है, उसको विड्रॉल कर लो, ठीक है ना। तो सीएनएस ने उसको अंडरस्टैंड किया, फिर सिग्नल भेजा आपके इफेक्टर्स को। किसको भेजा? इफेक्टर्स को, जैसे मसल्स। तो हाथ की मसल कॉन्ट्रैक्ट हुई और आपका हाथ उस जगह से विड्रॉल हो गया। मेरी बात समझ में आ गई? दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, दूसरा लेते हैं, मान लो एक बच्ची है मान्या, उस मान्या को मैंने बहुत बुरा भला बोलना शुरू करा, ठीक है। तो उसके कानों ने, मतलब ईयर के पास ऑडियो रिसेप्टर थे, ईयर के पास ऑडियो रिसेप्टर थे, उनने एक साउंड का स्टिमुलस रिसीव किया, ठीक। फिर वो जो साउंड का स्टिमुलस था वो पहुंचा ब्रेन के पास, मतलब सीएनएस के पास। उसने अंडरस्टैंड किया कि जो ये सर बोल रहे हैं ये मेरी तारीफ कर रहे हैं या मेरी बुराई कर रहे हैं। अगर मेरी बुराई कर रहे हैं तो सीएनएस का सिग्नल जाएगा ग्लैंड्स के पास, कौन सी? टीयर ग्लैंड के पास, और ये बच्ची रोने लगेगी। बात समझ में आई? हमने एक बच्ची को बहुत सारा बुरा बुरा बोला, डांटा, खूब बुरा बोला, तो वो रोने लगी। क्या ये हुआ, क्या ये पूरा सिस्टम कैसे हुआ? सबसे पहले कानों ने मेरी आवाज सुनी, उस बच्चे के कानों ने मेरी आवाज सुनी, फिर ब्रेन ने उसको एनालाइज किया कि मेरी बुराई हो रही है, और फिर टीयर ग्लैंड को सिग्नल गया और टीयर ग्लैंड ने टीयर्स रिलीज करना शुरू कर दिया, बच्चा रोने लगा। दूसरा, मैंने उस बच्चे की कोई तारीफ करी तो बच्चा खुश हो गया, बच्चे ने हंसना शुरू किया। वो कैसे हुआ? ऑडियो रिसेप्टर ईयर ने रिसीव किया, ब्रेन को गया, ब्रेन ने उसको एनालाइज किया और वो कहां पहुंचा? वो चेहरे की मसल्स को पहुंचा और मुस्कुराने लगा बच्चा। मेरी बात समझ गए ना कैसे काम करने का तरीका होता है। अब मैं आपको दिखाता हूं कि यहां पर ये काम हो कैसे रहा है। देखो, रिसेप्टर अपना सिग्नल भेजते हैं सीएनएस के पास, जिन नर्व्स के थ्रू, उनको बोलते हैं सेंसरी नर्व। क्या बोलते हैं मेरे बेटे? उनको बोलते हैं सेंसरी नर्व। नर्व क्या होती है मैं भी बताऊंगा आपको। सेंसरी नर्व होती हैं जो रिसेप्टर से सिग्नल ले जाती हैं सीएनएस के पास, और सीएनएस से जब इफेक्टर के पास सिग्नल जाता है तो उसके लिए जिम्मेदार होती है मोटर नर्व। कौन जिम्मेदार होती है मेरे बेटे? मोटर नर्व। ये ऐसा काम करती है। तो मेरे ख्याल से आपको काम करने का तरीका तो समझ में आ ही गया होगा, कैसे काम करता है आपका NERVOUS SYSTEM. अब बात करते हैं NERVOUS SYSTEM करता क्या है। NERVOUS SYSTEM बहुत सारे फंक्शन परफॉर्म करता है। थिंकिंग वाला प्रोसेस, आपको सोच रहे हैं, आपके थॉटफुल प्रोसेस हैं, उनके लिए कौन जिम्मेदार है? NERVOUS SYSTEM. उसके अलावा मेमोरी, आज अपने लोग जो बात कर रहे हैं ये सारी चीजें मेमोरी में स्टोर हो रही कि हाँ राम सर है, वो हमको BIOLOGY पढ़ाते हैं, वो हमारे लिए हेल्प कर रहे हैं, ठीक है, और मैं भी मेमोरी बना के रखूंगा, ये मेरे बच्चे हैं जो मेरे लिए अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं, जिससे मेरा मोटिवेशन बनता है, मैं और काम कर पाता हूँ। हाँ भाई मैं क्षमा चाहूँगा, समय से काम नहीं हो पा रहा है, थोड़ा डिले हो रहा है, लेकिन आपके एग्जाम से पहले मैं करा दूंगा कैसे भी करके, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें, प्रॉब्लम ये हो गई ना कि पूरा इस कोरोना की वजह से सिस्टम अस्त व्यस्त हो गया, पुराना सेशन अभी पूरा हुआ नहीं है, नया सेशन स्टार्ट हो गया, तो वर्कलोड बहुत ज़्यादा बढ़ गया, ये थोड़ा सा इश्यू है। फिर भी कोशिश करें जल्दी जल्दी करेंगे, ठीक है। थिंकिंग के लिए, मेमोरी के लिए जिम्मेदार होता है हमारे वॉलंटरी एक्शन, इनवॉलंटरी एक्शन। जैसे वॉलंटरी इनवॉलंटरी समझते हो, जैसे ये मैं अपना हाथ चला रहा हूँ, ये देखिए मैं मेरी इच्छा से चल रहा है, लेकिन मेरा हार्ट लगातार बीट कर रहा है, हार्ट दिल धड़क रहा है ना, वो बिना किसी कहे इनवॉलंटरी तरीके, जो हमारी इच्छा से काम करे वो वॉलंटरी, जो हमारी बिना इच्छा के काम करे वो इनवॉलंटरी। तो दोनों तरह के फंक्शन परफॉर्म करता है। उसके अलावा चारों तरफ का जो एनवायरनमेंट है उसको सेंस कर पाते हैं NERVOUS SYSTEM से। देखो इस समय गर्मी हो रही है इस रूम में, तो फिर उस गर्मी को सेंस कर रहा है। अभी विंटर्स चल रहे थे तो उसको विंटर को, कोल्ड को ये कर रहा था सेंस। तो यहाँ पर हमें ये समझ में आ गया कि NERVOUS SYSTEM काम कैसे करता है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
अब बात समझते हैं कि NERVOUS SYSTEM में क्या-क्या होता है, किन-किन चीज से मिलकर NERVOUS SYSTEM बना होता है। NERVOUS SYSTEM का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारा ब्रेन। NERVOUS SYSTEM का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है? ब्रेन। ब्रेन के अलावा स्पाइनल कॉर्ड, ये दो मेन पार्ट होते हैं, इनको प्रोसेसिंग यूनिट बोलते हैं एक तरह से। उसके अलावा ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड से ही केवल काम नहीं चलेगा, सिग्नल को लाने के लिए, सिग्नल को ले जाने के लिए हमें चाहिए बहुत सारे वायर चाहिए। जैसे ना आपके घर में इलेक्ट्रिसिटी होती है तो आपको बल्ब जलाना है, तो बल्ब जलाने के लिए आपको क्या चाहिए? अरे बल्ब चाहिए। लेकिन क्या बल्ब से ही बल्ब जल जाएगा? ना ना ना, आपको एक वायर चाहिए जिससे उसको कनेक्ट करेंगे। ऐसे ही ब्रेन है, स्पाइनल कॉर्ड है, मसल है, इनको कनेक्ट करने के लिए हमें क्या चाहिए? नर्व्स चाहिए। उसके अलावा कई सारे सेंस ऑर्गन चाहिए जिसके पास सेंस रिसेप्टर्स होते हैं जो कि हमारे लिए रिस्पॉन्स कराने में हेल्प करते हैं। ठीक है भाई, देखो अगर मेरी स्किन नहीं होती तो ये आसपास में गर्मी है, सर्दी है, इसका सेंस हम कैसे कर पाते? तो पहले स्टिमुलस को रिसीव करने के लिए रिसेप्टर की जरूरत होती है, तभी तो प्रोसेस करेंगे। भाई सोचो मेरे पास ईयर नहीं होती तो साउंड का स्टिमुलस कैसे रिसीव होता? अब रिसीव ही नहीं होगा तो ब्रेन क्या प्रोसेस कर लेगा? बात समझ गए मेरी? बच्चों आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, हम अपना एक लाइव कोर्स भी लॉन्च कर चुके हैं CLASS 10 ICSE के बच्चों के लिए, जिसमें आपको PHYSICS, केमिस्ट्री, बायो मतलब कंप्लीट साइंस के साथ साथ MATHS भी मिलती है, जिसमें वैभव सर, अनुप्रिया मैम और मैं खुद, हम लोग मिलकर बच्चों के लिए अच्छे से अच्छा करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आप लोग वो कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आप PHYSiCS bro download, PHYSiCS bro app download कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। बच्चों अगर आपको लगता है कि हम सब लोग मिलकर एक अच्छा एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हैं, बच्चों की हेल्प कर पा रहे हैं, तो आप अपने आसपास के बच्चों को ये वीडियो रिकमेंड करिए और ये कोर्स भी रिकमेंड कीजिए। एक बस इतना ही रिक्वेस्ट है आपसे। अच्छा हाँ, इस कोर्स में आपको क्या-क्या मिलने वाला है? देखो यूट्यूब पर रिकॉर्डेड लेक्चर तो मिलेंगे ही मिलेंगे, मैं भी टाइम टू टाइम लाइव भी आऊँगा यूट्यूब पे, हम लोग मेंटी क्विज भी करेंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप में से कोई बच्चा लाइव क्लास अटेंड करना चाहता है, जैसे हम लाइव क्लास के साथ साथ रिकॉर्डेड लेक्चर भी देंगे, जो आपकी क्लास अगर कहीं मिस हो जाती है तो उसका रिकॉर्डेड लेक्चर मिलता है। डाउट सेशन, हम लाइव डाउट सेशन भी देते हैं, उसके अलावा टेस्ट भी होते हैं, असाइनमेंट बच्चों को मिलते हैं। ये सारी चीज़ें हम इसमें परफॉर्म करा पाते हैं अपने बच्चों के लिए। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी हम इसमें डिस्कस करते हैं, आपको पेपर भी मिलते हैं, सारी चीज़ें इसमें आपको अवेलेबल होती हैं। यूट्यूब पर थोड़ी सी लिमिटेशन है, हम सिर्फ आपको पढ़ा ही पाते हैं, बहुत ज़्यादा कुछ आपको नहीं दे पाते। तो उसके लिए बस एक ही काम करना है कि PHYSiCS bRO app को download कीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, और वहाँ जाके आप कोर्स को देख सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो आप आगे देर ना करते हुए हम आगे बढ़ते हैं। हम लोग अब बात करेंगे कि ये जो NERVOUS SYSTEM है, इस NERVOUS SYSTEM का जो यूनिट है वो क्या है। ये पूरा का पूरा NERVOUS SYSTEM किससे बना है? भाई ब्रेन है, न, कॉर्ड है, ये नर्व्स हैं, ये बनी किसकी होती है? ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड और नर्व्स, ये सारी की सारी बनी होती है न्यूरॉन या नर्व सेल से। किससे बनी होती है? न्यूरॉन या फिर नर्व सेल से। इसीलिए इनको यूनिट ऑफ NERVOUS SYSTEM कहते हैं। क्या कहते हैं मेरे बेटे? Unit of nervous system. Question आता है यूनिट ऑफ NERVOUS SYSTEM किसको बोलेंगे, तो आप बताओगे यूनिट ऑफ NERVOUS SYSTEM कहते हैं न्यूरॉन को। न्यूरॉन कह दो या नर्व सेल कह दो। बहुत सारे होते हैं हमारे पास, हंड्रेड बिलियन के आसपास होते हैं ये न्यूरॉन। अब न्यूरॉन की खास बात क्या है, न्यूरॉन का अगर आप एक स्ट्रक्चर देखोगे तो उसके थ्री पार्ट्स होते हैं। एक होता है सेल बॉडी जिसको हम साइटॉन, सोमा या पेरिकैरियन भी कहते हैं। एक होता है डेंड्रॉन और एक होता है एक्सॉन। तो यहाँ डायग्राम भी दिख रहा है, देखो ये देखो ये वाला जो स्ट्रक्चर है ये है न्यूरॉन का, इसका नाम होता है साइटॉन। ये जो लंबा सा स्ट्रक्चर दिख रहा है इसका नाम है एक्सॉन। और यहाँ पे ये जो ब्रांचेस दिख रही हैं इन ब्रांचेस का नाम होता है डेंड्रॉन। ठीक है मेरे बेटे, डेंड्रॉन। मैं आपको थोड़ा सा बना के दिखाता हूँ। देखो अगर हम एक न्यूरॉन बनाएं तो कैसे बनेगा। देखिए ये इस समय जो मैं बना रहा हूँ इसका नाम है साइटॉन। ठीक है मेरे बेटे, ये इस तरह से हम जो बना रहे हैं इसका नाम क्या है, इसका नाम है साइटॉन। चलो बनाते हैं अच्छे से। ये साइटॉन से एक लंबी सी ब्रांच निकलती है इस तरह से, इस लंबी सी ब्रांच का नाम होता है एक्सॉन। फिर यहाँ पर कई सारी छोटी छोटी ब्रांचेस निकलती हैं, इन ब्रांचेस का नाम होता है डेंड्रॉन। और डेंड्रॉन से भी कई सारी छोटी छोटी ब्रांचेस निकलती हैं इस तरह से, इनका नाम होता है डेंड्राइट। ठीक मेरे बेटे, तो ये हो गया आपके तीन पार्ट्स। जब आप एक्सॉन को देखोगे तो एक्सॉन आगे जाके कई सारी ब्रांचेस में डिवाइड हो जाता है। मैं यहाँ पे दो ब्रांचेस दिखा रहा हूँ, दो से ज़्यादा भी होती है, इनको टीलोडेंड्रॉन कहते हैं। क्या कहते हैं? टीलोडेंड्रॉन। और इन टीलोडेंड्रॉन के एंड जो होते हैं थोड़े फूले हुए से होते हैं, इन फूले हुए एंड का नाम होता है साइनेप्टिक नॉब या बटन। ठीक, तो कितने पार्ट हो गए? थ्री पार्ट हो गए। Number one cyton, number two axon, number three dendron. Dendron की जो ब्रांचेस होती हैं उन्हें हम डेंड्राइट बोलते हैं। इन सारे पार्ट्स को हम इन डिटेल आगे पढ़ने वाले हैं। ठीक है, ये हो गया आपका साइटॉन। ठीक है, यहाँ पे इस तरह से मैं बना देता हूँ। साइटॉन को भी मैं इन डिटेल आगे दिखाने वाला हूँ। यहाँ तक क्लियर हो गया, आगे बढ़े चलिए। अब देखिए जो ये न्यूरॉन होते हैं, न्यूरॉन का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ये, जिसका नाम है साइटॉन। ये ये वाला, ये है इसका साइटॉन। साइटॉन का दूसरा नाम क्या है? सेल बॉडी, साइटॉन, सोमा और पेरिकैरियन। ठीक है, क्लियर हो गई मेरी बात। तो पहला पार्ट तो ये हो गया। जब हम एक साइटॉन को देखेंगे तो हमें क्या-क्या दिखाई देगा। अगर हम केवल साइटॉन को देखें तो देखिए इस तरह का ये साइटॉन अभी तो बनाया था हमने, ये देखिए इस तरह से हमने बनाना है एक साइटॉन। ठीक, अब इस साइटॉन में आपको यहाँ पे एक न्यूक्लियस दिखाई देगा। क्या दिखेगा? न्यूक्लियस। उसके बाद यहाँ पर भरा होगा बहुत सारा साइटोप्लाज्म। फिर आपको क्या देखने को मिलेगा?
फिर आपको देखने को मिलेगा इसमें कुछ ग्रेन्यूल्स होते हैं, ये ब्लैक कलर से बना देता हूँ। इन ग्रेन्यूल का नाम होता है निसिल्स ग्रेन्यूल। क्या नाम होता है? निसिल्स ग्रेन्यूल, जो कि प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करते हैं। ठीक है, अच्छा, जो न्यूरॉन होते हैं इनके पास ना तो सेंट्रोसोम होता है, अब जब सेंट्रोसोम ही नहीं है तो उसके अंदर जो सेंट्रियोल होते हैं वो होते ही नहीं है। अब ये क्या होता है, अगर आपको नहीं पता है तो मैं सिंपल बात बताता हूँ। जो न्यूरॉन होते हैं उनके पास सेंट्रोमियर नहीं होता। इसका काम होता है एनिमल सेल में सेल डिवीजन कराना, और जब कभी भी सेल डिवाइड होती है तो उसका नंबर इंक्रीज होता है। तो एक बात अपने दिमाग में बहुत अच्छे से सेट कर लो कि जो न्यूरॉन होते हैं इनमें सेल डिवीजन नहीं होता। एक न्यूरॉन है, एक आरबीसीज है, इनके अंदर कभी सेल डिवीजन नहीं होता, मतलब ये अपने आप का नंबर इंक्रीज नहीं कर रहे होते, खुद डिवाइड होके नंबर इंक्रीज नहीं करते। आरबीसी का नंबर बढ़ता है लेकिन उसका काम बोन मैरो को दिया गया। हम साइटॉन की बात कर, हम न्यूरॉन की बात कर रहे हैं। देखो मेरे बच्चों, न्यूरॉन जो होता है इसमें सेल डिवीजन नहीं होता, इसमें सेंट्रोमियर नहीं होता, और सेंट्रोमियर सिर्फ एनिमल सेल में होता है सेल डिवीजन के लिए। अब जब सेंट्रोमियर ही नहीं तो सेल डिवाइड नहीं होगी। याद रहे कि जब हम बॉर्न होते हैं तो लगभग हंड्रेड बिलियन के आसपास न्यूरॉन होते हैं, और आज भी मैं इतना बड़ा हो गया हूं तो भी हंड्रेड बिलियन ही होंगे। अगर ये न्यूरॉन डैमेज हो जाते हैं तो इनकी रिपेयरिंग भी नहीं हो पाती, इसीलिए न्यूरल डिसऑर्डर बहुत समस्या की बात है। न्यूरॉन डैमेज हो गए तो बहुत दिक्कत हो जाती है। ठीक है, ये वाली बात समझ आ गई। उसके बाद अभी अभी मैंने आपको बताया था कि इससे कई सारी ब्रांचेस निकलती है, साइटॉन से कई सारी ब्रांचेस निकलती है। तो साइटॉन में अभी तक आपने क्या क्या देखा है? साइटॉन में देखा आपने एक स्ट्रक्चर, इसका नाम है न्यूक्लियस, ये देखिए ये हो गया न्यूक्लियस। उसके बाद यहाँ पर आपने क्या देखा, ये है निसिल ग्रेन्यूल, निसिल्स ग्रेन्यूल, ये हो गया आपका निसिल ग्रेन्यूल। ठीक, उसके बाद आपने इसमें अंदर देखा साइटोप्लाज्म, और इससे बहुत सारी ब्रांचेस निकली देखी, इनका नाम है डेंड्रॉन। इन ब्रांचेस का नाम क्या है मेरे बेटे? डेंड्रॉन, डेंड्रॉन। और डेंड्रॉन से भी जो फर्दर ब्रांचेस निकली हुई दिखाई देगी ये वाली, ये देखो इस तरह से ये ब्रांचेस निकल रही हैं, इन ब्रांचेस का नाम होता है डेंड्राइट्स। इनका नाम क्या होता है मेरे बेटे? डेंड्राइट्स। ठीक, फिर आगे क्या देखोगे, अब मैं आगे दिखाता हूँ, यहीं पे दिखा देता हूँ पूरा डायग्राम ना, तो फिर आगे मुझे बस एक्सप्लेन करना होगा। ये जो ब्रांच बनी है इसका नाम है एक्सॉन। फिर एक्सॉन से छोटी छोटी ब्रांचेस निकलती हैं, दो बना रहा हूँ मैं, बहुत सारी होती है डायग्राम में, इनका नाम होता है टीलोडेंड्रॉन। फिर टीलोडेंड्रॉन का टर्मिनल एंड फूला होता है, उसे साइनेप्टिक नॉब या बटन कहते हैं। ठीक है, तो ये वाला जो स्ट्रक्चर है इसका नाम क्या है? एक्सॉन। ठीक बेटे, एक्सॉन के ये वाले जो निकले इनका नाम है टीलोडेंड्रॉन, टीलोडेंड्रॉन।
ठीक बेटे, टीलोडेंड्रॉन। और टीलोडेंड्रॉन के बाद ये जो फूले हुए पार्ट है इनका नाम है बटन या फिर साइनेप्टिक नॉब। क्या होता है साइनेप्टिक नॉब, जल्दी से बताओ। साइनेप्टिक नॉब, इसका दूसरा नाम बटन हो सकता है। ये टीलोडेंड्रॉन के टर्मिनल एंड है। फिर आप क्या देखोगे, ये जो न्यूरॉन होते हैं इसके ऊपर वाइट कलर की एक लेयर होती है। वाइट तो मैं नहीं दिखा पाऊंगा वाइट पे, तो यहाँ पे एक लेयर होती है वाइट कलर की होती है, मैं येलो कलर से दिखा रहा हूँ। इस लेयर का नाम होता है माइलिन शीथ। क्या नाम होता है मेरे बेटे? माइलिन शीथ। ठीक, ये बना दिया मैंने माइलिन शीथ। एक क्वेश्चन आता है, ये जो माइलिन शीथ है इसको बनाता कौन है? तो आप बताओगे कुछ सेल्स होती हैं, उनका नाम होता है, आ, मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, formed by, formed by Schwann cell. एक साइंटिस्ट थे स्वान, उनके नाम पे रखा गया ये नाम स्वान सेल। ठीक है, तो देखो स्वान सेल होती है वो बनाती है माइलिन शीथ, जो कि वाइट कलर की होती है। वाइट कलर की क्यों दिखाई देती है? क्योंकि ये लिपिड की बनी होती है। लिपिड जानते हो, फैट। तो आप बताओगे एक्सॉन के ऊपर वाइट कलर की एक लेयर होती है जिसका नाम होता है माइलिन शीथ, और माइलिन शीथ वाइट कलर की इसलिए होती है क्योंकि फैट यानी लिपिड की बनी होती है। अब एक चीज देखो, ये जो माइलिन शीथ है पूरे न्यूरॉन को कवर नहीं कर रही है, थोड़ा थोड़ा पार्ट छोड़ दे रही है। न्यूरॉन का जो पार्ट माइलिन शीथ से कवर नहीं हो पाता उसको हम क्या कहते हैं? न्यूरॉन का जो पार्ट माइलिन शीथ से कवर नहीं हो पाता उसको बोलते हैं नोड्स ऑफ रेनवियर। क्या बोलते हैं मेरे बेटे? साफ नहीं दिख रहा है आपको, मैं थोड़ा सही करता हूँ। नोड्स ऑफ रेनवियर, रणवीर कपूर से याद कर सकते हैं, nodes of Ranvier. Part of axon that not covered by myelin sheath, उसको क्या बोलेंगे? Nodes of Ranvier. क्लियर हो गया? तो हमने क्या देखा, न्यूरॉन के थ्री पार्ट, सेल बॉडी मतलब सोमा और साइटॉन या फिर पेरिकैरियन, दूसरा होता है एक्सॉन, तीसरा होता है डेंड्रॉन। ठीक, सबसे पहले आपने साइटॉन देखा, जो साइटॉन है उसके अंदर आपने क्या देखा, एक न्यूक्लियस होता है, उसके अंदर आपने क्या देखा, एक न्यूक्लियस होता है, साइटोप्लाज्म होता है, निसिल ग्रेन्यूल होते हैं। निसिल ग्रेन्यूल प्रोटीन बनाने में हेल्प करते हैं। उससे साइटॉन से बहुत सारी छोटी छोटी ब्रांच निकल रही है, उनका नाम होता है डेंड्रॉन, और डेंड्रॉन से जो ब्रांचेस निकल रही है उसको बोलते हैं डेंड्राइट। लेकिन साइटॉन से एक बड़ी सी ब्रांच निकलती हुई दिख रही है, उसका नाम रखा हमने एक्सॉन। ये वाला जो स्ट्रक्चर है इसका नाम है एक्सॉन, और इस एक्सॉन पर व्हाइट कलर की जो लेयर होती है उस लेयर का नाम होता है माइलिन शीथ। ठीक है, ये जो माइलिन शीथ होती है ये व्हाइट कलर की होती है, लिपिड की बनी होती है। जिस जगह पर माइलिन शीथ नहीं होती है उसको हम नोड्स ऑफ रेनवियर बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? Nodes of Ranvier. यही तो बताया अभी आपको। और इन एक्सॉन के टर्मिनल एंड को हम टीलो, ये इनके आगे ब्रांच है टीलोडेंड्रॉन, उनके टर्मिनल एंड को साइनेप्टिक नॉब या बटन कहते हैं। इतनी बात समझ में आ गई होगी मेरे ख्याल से। अब इसको यहां देखते हैं, एक्सॉन की तारीफ करते हैं।
एक्सॉन देखो ना, ये है एक्सॉन आपका, ये बड़ा सा है एक्सॉन, ठीक। तो एक्सॉन देखें तो सेल बॉडी से निकला है, लंबा लंबा प्रोसेस है, ठीक है, लॉन्ग, एक लॉन्ग प्रोसेस होता है। सराउंडेड किससे, तो आप बताओगे ये सराउंडेड है व्हाइट कलर की माइलिन शीथ से। किससे सराउंडेड है? व्हाइट कलर की माइलिन शीथ से सराउंडेड। माइलिन शीथ के ऊपर, हाँ एक चीज और, इस माइलिन शीथ के ऊपर भी एक कवरिंग आपको देखने को मिल जाएगी, इस माइलिन शीथ के ऊपर भी एक कवरिंग आपको देखने को मिल जाएगी और उसका नाम हो जाएगा न्यूरेलिमा। क्या नाम हो जाएगा? न्यूरेलिमा इसके ऊपर देखने को मिल जाएगी। अच्छा, फिर मैंने क्या बताया, इसमें कुछ गैप होते हैं जिनका नाम होता है नोड्स ऑफ रेनवियर, ठीक है, पूरी लेंथ में होते हैं। अच्छा, जो एक्सॉन होते हैं इनकी स्वेलन एंडिंग को हम क्या बोलते हैं? साइनेप्टिक नॉब, जो भी हम डिस्कस करके आए हैं। और इन नॉब, अब इन नॉब की खास बात देखो, जो ये नॉब है इस तरह से, इन नॉब के अंदर कुछ वेसिकल्स होती हैं। क्या होती हैं? वेसिकल्स। इनका नाम होता है साइनेप्टिक वेसिकल्स, साइनेप्टिक वेसिकल्स। और इन साइनेप्टिक वेसिकल के अंदर जो हार्मोन होते हैं उनका काम होता है इंपल्स को ट्रांसफर करना। इस वेसिकल के अंदर क्या होते हैं, कुछ हार्मोन होते हैं और उनका काम होता है हार्मोन को ट्रांसफर करना, और उस हार्मोन का नाम होता है एसिटाइलकोलाइन। ये लिखा है, ये एक न्यूरो हार्मोन होते हैं। इस भाई देखो काम क्या है, ये वो हार्मोन है जो एक न्यूरॉन से इंपल्स को दूसरे न्यूरॉन में पहुंचाते हैं। अब आप कहोगे सर ऐसा क्यों जरूरत पड़ती है? भाई देखो, हमारी पूरी बॉडी में इंपल्स को पहुंचाना है, ठीक। अब वो पहुंचाने के लिए हमें चाहिए न्यूरॉन। तो न्यूरॉन कैसे अरेंज होते हैं? देखो एक न्यूरॉन ये अरेंज है, दूसरा न्यूरॉन ये अरेंज है, तीसरा न्यूरॉन ये अरेंज है। तो एक न्यूरॉन से इंपल्स दूसरे को जाएगी, दूसरे से तीसरे को जाएगी, तो ये इंपल्स जाएगी कैसे? तो उसके लिए एक हार्मोन चाहिए होता है, उस हार्मोन का नाम होता है एसिटाइलकोलाइन। तो एसिटाइलकोलाइन एक एग्जाम्पल है न्यूरो हार्मोन का। न्यूरो हार्मोन इसलिए बोलते हैं क्योंकि हार्मोन और इंपल्स ट्रांसफर कर रहा होता है, ठीक है। अब एक वर्ड आया कि साइनेप्स क्या होता है। क्या चाहिए मेरे बच्चे? या तो लिखा होगा साइनेप्स या लिखा मिलेगा आपको साइनेप्टिक क्लेफ्ट, कुछ भी लिखा मिले। तो ये क्या होता है? देखो अभी अभी हमने क्या देखा, एक न्यूरॉन ये है इस तरह से देखा हमने, ये एक न्यूरॉन इस तरह से देखा हमने अभी, ये इस तरह से एक न्यूरॉन ये है और इसके बाद नीचे एक और न्यूरॉन होगा इस तरह से, ठीक है, फिर उसके नीचे एक और न्यूरॉन होगा, इस तरह से न्यूरॉन अरेंज होते हैं, ठीक। हर दो न्यूरॉन के बीच में एक स्पेस होता है, ठीक है, ये वाला जो स्पेस है, हर दो न्यूरॉन के बीच में जो ये स्पेस होता है उसको बोलते हैं साइनेप्स, ठीक है। और साइनेप्स एक दरार की फॉर्म में, क्लेफ्ट की फॉर्म में होता है, इसीलिए इसको हम साइनेप्टिक क्लेफ्ट भी कहते हैं, ठीक है। साइनेप्टिक क्लेफ्ट क्या है? ये है एक थिन क्लेफ्ट या फिर इसको हम फाइन गैप कह सकते हैं बिटवीन टू न्यूरॉन्स। तो दो न्यूरॉन के बीच में जो पतला सा गैप है या फाइन गैप या थिन क्लेफ्ट है उसको हम बोलते हैं साइनेप्स या फिर साइनेप्टिक क्लेफ्ट। और एक न्यूरॉन से इंपल्स कैसे जाएगी? भाई देखो ये होते, यहाँ पे होती है ब्रांचेस, इनका नाम होता है डेंड्रॉन। भाई देखो चारों तरफ के एनवायरनमेंट से सबसे पहले स्टिमुलस रिसीव करा जाता है। जैसे मान लो कैंडल जला रही थी तो सबसे पहले उस स्टिमुलस को कौन रिसीव करता है? तो आप क्या बताओगे भाई इसको रिसीव करता है ये डेंड्राइट। कौन रिसीव करता है? डेंड्राइट। तो जो डेंड्राइट है सबसे पहले ये रिसीव करेंगे, फिर वो सिग्नल पहुंचाएंगे इसके पास, डेंड्रॉन के पास। डेंड्रॉन से कहाँ जाएगा? साइटॉन के पास। साइटॉन से कहाँ जाएगा? एक्सॉन के पास। एक्सॉन से साइनेप्टिक नॉब, फिर साइनेप्टिक नॉब से इस खाली जगह पे आ जाएगा साइनेप्स में, फिर साइनेप्स से ये अगला न्यूरॉन का जो डेंड्रॉन और डेंड्राइट होते हैं ये रिसीव कर लेंगे। फिर से समझो जो इंपल्स का ट्रेवल करने का तरीका है, सबसे पहले डेंड्राइट रिसीव करते हैं, फिर वो डेंड्रॉन को देते हैं, डेंड्रॉन से वो स्टिमुलस जाता है आपके साइटॉन के पास, साइटॉन से एक्सॉन, एक्सॉन से टीलोडेंड्रॉन, देन बटन साइनेप्टिक नॉब। फिर साइनेप्टिक नॉब से वो जो खाली स्पेस है साइनेप्स, वहां पर इंपल्स आती है, और जब साइनेप्स में आ जाती है तो वहां से अगला न्यूरॉन रिसीव कर लेता है। तो दो न्यूरॉन के बीच में जो गैप है उसे साइनेप्स कहते हैं। और साइनेप्स से होते हुए इंपल्स दूसरे न्यूरॉन के पास कैसे जाती है? वो एक हार्मोन से जाती है जिसको न्यूरो हार्मोन या न्यूरोट्रांसमीटर या एसिटाइलकोलाइन कहते हैं। क्लियर हो गया? यहां तक कोई दिक्कत हो तो बोलो। आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, क्लास 11th के बच्चों के लिए PHYSiCS bRO लाया है लाइव कोर्स, जिसमें हम PHYSICS, MATHS और BIOLOGY तीनों सब्जेक्ट की क्लासेस कराते हैं। आप इनमें से कोई एक सब्जेक्ट भी चूज कर सकते हैं, ये कंपलसरी नहीं है कि आपको तीनों ही करना होगा। वैसे तो इसकी कीमत थ्री ट्रिपल नाइन है बस, बट इस समय ऑफर चल रहा है जिसमें वो टू ट्रिपल नाइन का इस समय है। इस कोर्स में हम आपको लाइव सेशन देते हैं थ्रू आउट द सेशन. उसके अलावा अगर किसी बच्चे का कोई क्लास मिस हो जाता है तो उसके लिए रिकॉर्डेड लेक्चर मिलते हैं। इसके अलावा आप टेस्ट परफॉर्म कर सकते हैं, आपको असाइनमेंट मिलता है, चैप्टर वाइज उसके नोट्स मिलते हैं, सारी डाउट सॉल्विंग हम लाइव क्लास में ही करके देते हैं। ठीक है, यूट्यूब पर हम आपकी क्लासेस हमेशा करते ही रहेंगे, लेकिन अगर फिर भी कोई बच्चा हमसे लाइव इंटरेक्ट करना चाहता है, लाइव क्लास अटेंड करना चाहता है, तो उसके लिए PHYSiCS bRO app का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और वहां पर स्टोर सेक्शन में आपको ये कोर्स दिखाई देगा, वहां से उस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है मेरे बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं स्टिमुलस क्या होता है। स्टिमुलस एक चेंज है, चाहे इंटरनल एनवायरनमेंट हो चाहे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट हो। हमारे इंटरनल और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में अगर कोई चेंज आ रहा है और उस चेंज को हमारे जो कोई भी ऑर्गेनिज्म है अब जब उसको रिसीव करता है, उसका अकॉर्डिंग रिस्पॉन्स करता है, तो वो स्टिमुलस है। आप सिंपल भाषा में इतना समझो, हमारे चारों तरफ के एनवायरनमेंट में, चाहे वो इंटरनल हो एक्सटर्नल, उसमें अगर कोई भी चेंज आएगा तो उसको हम स्टिमुलस कहते हैं। चाहे वो हीट का स्टिमुलस हो, चाहे वो टच का स्टिमुलस हो, ठीक है, या साउंड का स्टिमुलस हो, या स्मेल का स्टिमुलस हो, और उसके अकॉर्डिंग हम रिस्पॉन्स देते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पर बहुत ही डिलीशियस मस्त वाला खाना रखा है और आपके मुंह में पानी आ रहा है, तो ये क्या है? वो जो चेंज है आपके एनवायरनमेंट, पहले तो यहाँ पे कोई अच्छी सी चीज़ थी नहीं खाने की, अब जो चेंज हो गया आपके एनवायरनमेंट में, वो चीज़ आ गई, उसकी खुशबू से आपकी नोज ने उसको मतलब उसकी खुशबू को नोज ने रिसीव किया, ब्रेन ने उसको एनालाइज किया, वाओ बढ़िया सा नाश्ता है, और उसके अकॉर्डिंग आपने रिस्पॉन्ड किया, तुरंत आपके मुंह में पानी आ गया, आपने उसको उठाया, खाना शुरू कर दिया। तो ये क्या है, एक तरह का स्टिमुलस है। आप सिंपल भाषा में समझो, एक्सटर्नल इंटरनल एनवायरनमेंट जब भी कोई चेंज होगा तो उसको हम स्टिमुलस काउंट करते हैं और इसी के लिए रिस्पॉन्स करता है हमारा NERVOUS SYSTEM. तो चलिए अब समझते हैं ट्रांसमिशन ऑफ नर्व इंपल्स, मतलब conduction of nerve impulse, impulse का कंडक्शन कैसे होता है। अब देखो टेक्निकली अगर बोलें तो कंडक्शन ऑफ नर्व इंपल्स में हम क्या बोलेंगे, ये एक वेव है, it is a wave of depolarization followed by repolarization. अब आपको ये कहीं से कहीं तक समझ में नहीं आएगा, ये क्या बोल रहे हो सर, कोई बात नहीं, मैं समझाता हूं। देखो तीन टर्म्स होती हैं, एक होता है पोलराइजेशन, एक टर्म का मतलब क्या होता है पोलराइजेशन, ठीक है। एक का नाम होता है डीपोलराइजेशन, ये जो लिखा है, एक का नाम होता है रिपोलराइजेशन, ठीक है। हमें क्या करना है, हमें इंपल्स को ट्रांसमिट करना है। इंपल्स को एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन, तीसरे न्यूरॉन, चौथे न्यूरॉन, इस तरह से हमें इंपल्स को ट्रेवल करना है। जैसे इलेक्ट्रिसिटी होती है ना, आपने स्विच ऑन किया और वो वायर से होते हुए बल्ब तक जाती है, बल्ब ग्लो करने लगता है, वही काम यहाँ पर करना है, ठीक है। हमें इंपल्स को ट्रेवल कराना है, तो इंपल्स को ट्रेवल कराने से रिलेटेड थ्री टर्म्स हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। एक होता है पोलराइजेशन, एक होता है डीपोलराइजेशन और एक होता है रिपोलराइजेशन, ठीक है। चलिए, एनवायरनमेंट से जब हमें स्टिमुलस रिसीव होता है, न्यूरॉन को जब स्टिमुलस रिसीव होता है तो उसे हम बोलते हैं डीपोलराइजेशन, ठीक है। और वो स्टिमुलस रिसीव जब हो पाएगा, ठीक है, ऐसे नहीं, फिर से बता दें, फिर से बता दें, एनवायरनमेंट से हमें इंपल्स को रिसीव करना है तो इस प्रोसेस को रिसीव करने के प्रोसेस को हम बोलते हैं डीपोलराइजेशन, ठीक है। और ये इंपल्स रिसीव तभी हो सकती है जब न्यूरॉन पर बाहर पॉजिटिव चार्ज हो, अंदर नेगेटिव चार्ज हो। मैं आपको ऐसे समझाता हूं, मैं पूरा न्यूरॉन नहीं बना रहा, न्यूरॉन का सिर्फ एक्सॉन बना रहा हूं, ठीक है।
अगर एक्सॉन की मेम्ब्रेन पर बाहर पॉजिटिव चार्ज है और अंदर नेगेटिव चार्ज है तो इस कंडीशन को हम पोलराइजेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं मेरे बेटे? पोलराइजेशन, ठीक, या इस मेम्ब्रेन को पोलराइज्ड मेम्ब्रेन कहते हैं। फिर से सुनो, न्यूरॉन के एक्सॉन पर अगर बाहर पॉजिटिव चार्ज है, अंदर नेगेटिव चार्ज है, तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं पोलराइजेशन। इस चार्ज को बनाने के प्रोसेस को पोलराइजेशन बोलते हैं और मेम्ब्रेन को पोलराइज्ड मेम्ब्रेन कहते हैं। ऐसा इसलिए हो पाता है कि न्यूरॉन के बाहर की तरफ सोडियम आयन की कंसंट्रेशन ज्यादा होती है, तो बाहर सोडियम आयन ज्यादा है तो बाहर पॉजिटिव चार्ज, वो जितना पॉजिटिव बाहर होगा उतना ही अंदर नेगेटिव होगा। ऐसी मेम्ब्रेन जिसे बाहर पॉजिटिव अंदर नेगेटिव होता है उसे हम पोलराइज्ड मेम्ब्रेन कहते हैं, कंडीशन को पोलराइजेशन कहते हैं। ये बात क्लियर हो गई, ठीक है। ये मेम्ब्रेन न्यूरॉन पर हमेशा बनी रहती है जिससे कि सिग्नल को रिसीव करा जा सकते हैं। स्टिमुलस को, इंपल्स को, सिग्नल को, कुछ भी बोलो, चाहे बोलो स्टिमुलस, चाहे बोलो इंपल्स, चाहे बोलो सिग्नल, उनको रिसीव करा जा सके। तो अगर आपके न्यूरॉन पर ये मेम्ब्रेन है तो आपकी इंपल्स रिसीव हो जाएगी, ठीक है। तो ये मेम्ब्रेन हमारी बॉडी पे हर समय बनी रहती होगी, क्योंकि आप मुझे टच करो पता लग रहा है, फिर टच करो पता लग रहा है, फिर टच करो फिर पता लग रहा है। मैं आपको कितनी बार भी टच करूं या आप मुझे कितनी बार भी टच करो, हम लोगों को हर बार सेंस होगा, हम लोगों को हर बार सेंस होगा। ऐसा कैसे हो पाता है? क्योंकि न्यूरॉन पर, हमारी बॉडी के जितने भी न्यूरॉन है सब पर हर समय पर ये पोलराइज मेम्ब्रेन बनी रहती है, इसलिए ऐसा हो पाता है, ठीक है। तो पहला पॉइंट, पहला पॉइंट था कि पहली टर्म है पोलराइजेशन। पोलराइजेशन मतलब ऐसी मेम्ब्रेन का फॉर्मेशन जहां बाहर पॉजिटिव अंदर नेगेटिव होता है। इस मेम्ब्रेन की खास बात क्या है? ये मेम्ब्रेन इंपल्स को रिसीव कर सकती है। अच्छा, तीसरी बात, इस मेम्ब्रेन को बनाने के लिए क्या चाहिए? इस मेम्ब्रेन को बनाने के लिए बाहर सोडियम ज्यादा होना चाहिए तो ये मेम्ब्रेन बन जाएगी, ठीक है। चलो दूसरा पॉइंट, डीपोलराइजेशन क्या है? देखिए डीपोलराइजेशन अब मैं आपको समझाता हूं। जब ऐसा होगा, जब इंपल्स अंदर आएगी, मान लो ये आपका न्यूरॉन है, न्यूरॉन के अंदर इंपल्स आएगी। अब पूरे न्यूरॉन पे तो इंपल्स एक बार में आती नहीं है। मान लीजिए ये वो स्पॉट है जहां पर इंपल्स अंदर आए, इतने से में इंपल्स जब अंदर आएगी तो इंपल्स हमेशा सोडियम आयन की फॉर्म में आती है। जब इंपल्स आएगी मतलब सोडियम आयन की फॉर्म में आएगी तो अंदर पॉजिटिव चार्ज बढ़ जाएगा, जितने भी एरिया में आएगी। मान लो इतने से एरिया में इंपल्स आई है तो इस वाले एरिया में पॉजिटिव चार्ज अंदर हो जाएगा, क्योंकि सोडियम पॉजिटिव होता है। जब सोडियम अंदर आएगा तो अंदर पॉजिटिव हो जाएगा, बाहर नेगेटिव हो जाएगा, तो मतलब इंपल्स अंदर आ गई। जब कभी भी इंपल्स अंदर आती है तो प्रोसेस का नाम होता है डीपोलराइजेशन और मेम्ब्रेन का नाम होता है डीपोलराइज्ड मेम्ब्रेन, ठीक। लेकिन इस वाले पार्ट में तो अभी इंपल्स आई नहीं है, तो यहां पर अभी भी पोलराइज्ड मेम्ब्रेन बनी होगी। पोलराइज्ड मेम्ब्रेन क्या बताई थी? बाहर पॉजिटिव हो अंदर नेगेटिव हो, बाहर पॉजिटिव हो और उतना ही अंदर नेगेटिव हो, तो इसे हम पोलराइज्ड मेम्ब्रेन कहते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ गई? फिर से सुनिए, पोलराइजेशन का मतलब ऐसी मेम्ब्रेन जिसमें बाहर पॉजिटिव अंदर नेगेटिव हो। ऐसा क्यों हो पाता है? क्योंकि सोडियम आयन बाहर बाहर ज्यादा होता है। ऐसी मेम्ब्रेन की खास बात क्या है कि वो इंपल्स को रिसीव करती है। तीन बातें क्लियर हो गई। फिर जब इंपल्स अंदर आती है तो इस प्रोसेस को डीपोलराइजेशन और मेम्ब्रेन को डीपोलराइज मेम्ब्रेन कहते हैं। एक बात। दूसरा, ये बनती कैसे है? आप बताओगे जिस पार्ट में, जिस पोर्शन में इंपल्स आती है वहां पर सोडियम आयन अंदर एंटर करता है, क्योंकि इंपल्स सोडियम की फॉर्म में ही अंदर आ रही है। जब सोडियम अंदर आएगा तो अंदर पॉजिटिव बाहर नेगेटिव, और जहां पर नहीं आ रही है वहां पर अभी भी पोलराइज मेम्ब्रेन बनी होगी। अगला पॉइंट, इसको हम बोलते हैं डीपोलराइजेशन। क्या बोलते हैं मेरे बेटे? डीपोलराइजेशन का मतलब होता है इंपल्स का अंदर आना और मेम्ब्रेन का बाहर नेगेटिव अंदर पॉजिटिव हो जाना। फिर एक टर्म होता है रिपोलराइजेशन। क्या होता है? रिपोलराइजेशन। अब इसका मतलब क्या है? देखो, इंपल्स इस समय यहां पर है, मैं कलर बदल लेता हूं। इंपल्स अभी इस समय यहां पर है। अब इस इंपल्स को कहां जाना है? ये देखो, इस इंपल्स को यहां से इधर जाना है, ठीक। मतलब ये वाली जो इंपल्स वाली जगह है, अब ये वो स्पॉट बन गया है जो कि अगले वाले के लिए एक तरह का स्टिमुलस हो गया। इसको हम वो स्पॉट बोल सकते हैं जो अगली वाले के लिए स्टिमुलस हो गया। तो जैसे ही इंपल्स आगे जाएगी, इस पुरानी वाली जगह पे दोबारा से पोलराइज्ड मेम्ब्रेन बनानी पड़ेगी। अगर आपने ऐसा नहीं करा तो अगली इंपल्स रिसीव नहीं होगी। मैं क्या कहना चाह रहा हूं, जिस जगह पर इंपल्स आई थी, इंपल्स को उस जगह से आगे बढ़ना है। मान लो ये न्यूरॉन है, यहां पर इंपल्स आ गई है, अब मुझे इस जगह से इंपल्स को आगे पहुंचाना है। जब इंपल्स यहां से आगे जाएगी, मतलब इस वाले एरिया को डीपोलराइज करेगी, तो यहां पर दोबारा से पोलराइजेशन करना पड़ेगा, वरना अगली बार कोई टच करेगा तो आपको सेंस ही नहीं होगा। मेरी बात समझ गए? तो दोबारा से पोलराइज मेम्ब्रेन बनाना मतलब रिपोलराइजेशन करना। अब देखो वो क्यों होगा? वो इसलिए होगा क्योंकि सोडियम को बाहर ले जाया जाएगा, सोडियम को उस जगह से बाहर ले जाया जाएगा एक्टिवली। सोडियम बोला मैं अंदर आता हूं, मैं बाहर नहीं जाता। मैंने कहा भाई तुम्हें बाहर जाना पड़ेगा क्योंकि मुझे दोबारा से पोलराइजेशन करना है। अगर तुम बाहर नहीं जाओगे तो अंदर नेगेटिव और बाहर पॉजिटिव कैसे बनेगा? तो बोले तुम्हें जरूरत क्या है? तो बोला न्यूरॉन अगर दोबारा से पोलराइजेशन नहीं करेंगे तो अगली इंपल्स रिसीव नहीं होगी। ठीक है, तो रिपोलराइजेशन करने के लिए सोडियम बाहर ले जाना है। फिर से सुन लो, पोलराइजेशन कब होता है? जब सोडियम बाहर ज्यादा होता है। ठीक है, डिपोलराइजेशन कब होता है? जब सोडियम अंदर ज्यादा आता है। रिपोलराइजेशन दोबारा से सोडियम को बाहर ज्यादा करना होता है, तब ऐसा होता है। अब जरा समझिएगा, ध्यान से देखिएगा मेरी बात। ये देखिए, ये क्या है आपका न्यूरॉन है। ठीक है, न्यूरॉन में इंपल्स पहले इस जगह पे थी, इस जगह पर इंपल्स थी, और वो अब किधर आ गई है? इस जगह पे आ गई है। इंपल्स आ गई यहाँ पे, मतलब अंदर पॉजिटिव बन गया है। और यहाँ पे क्या हो गया अंदर, सॉरी यहाँ अंदर पॉजिटिव हो गया, और जितना अंदर पॉजिटिव हुआ है उतना ही बाहर नेगेटिव हुआ है। ठीक है, उतना ही बाहर नेगेटिव हुआ है। इस जगह पे अभी इंपल्स आई नहीं है, इस जगह पे तो आई नहीं है, तो यहाँ पे अभी भी पोलराइज मेम्ब्रेन बनी होगी। पोलराइज मेम्ब्रेन का मतलब क्या है? बाहर पॉजिटिव चार्ज होगा, अंदर नेगेटिव चार्ज होगा। जितना अंदर नेगेटिव हो उतना ही बाहर पॉजिटिव होगा। ठीक है, तो ये वाली साइड हो गई पोलराइजेशन की, यहाँ पर इंपल्स आई है डीपोलराइजेशन की, और यहाँ दोबारा से पोलराइजेशन करना है, मतलब बाहर पॉजिटिव बनाना है, अंदर नेगेटिव बनाना है, बाहर पॉजिटिव बनाना है, अंदर नेगेटिव बनाना है। तो ये हो गया आपका रिपोलराइजेशन। तो मैं यहाँ पे जल्दी जल्दी शॉर्ट में लिख देता हूँ, ये है पोलराइजेशन, ये है डीपोलराइजेशन, ये है रिपोलराइजेशन। ठीक है, अगर रिपोलराइजेशन नहीं करेंगे तो इंपल्स अगली वाली रिसीव नहीं होगी। तो तीनों समझ में आ गई। पोलराइजेशन कब होता है? जब सोडियम बाहर ज्यादा होता है। डीपोलराइजेशन कब होता है? जब सोडियम अंदर ज्यादा आता है। रिपोलराइजेशन कब होता है? जब हम दोबारा से, जब हम दोबारा से पोलराइज्ड मेम्ब्रेन को पहुंच, जब दोबारा से सोडियम को बाहर पहुंचाते हैं। ठीक है, अब इसके हम थ्योरी के फॉर्म में दिखाते हैं आपको। देखो देखो, जब हम रेस्टिंग फेज में होते हैं, मतलब नॉर्मल स्टेट में होते हैं, तो इसे हम बोलते हैं पोलराइज स्टेट। मतलब इस समय पर सोडियम बाहर ज्यादा होता है। इस समय पर ये जो आउटर साइड है, यहाँ पर न्यूरॉन की आउटर साइड पर एक पॉजिटिव चार्ज होता है। अब ये पॉजिटिव चार्ज किसकी वजह से आता है आप बताओगे? ये जो पॉजिटिव चार्ज है ये सोडियम की वजह से आता है। किसकी वजह से आता है? सोडियम। सोडियम बाहर की तरफ ज्यादा है एक्सॉन की मेम्ब्रेन के, इसलिए पॉजिटिव चार्ज आ गया। ऐसी मेम्ब्रेन को पोलराइज्ड मेम्ब्रेन कहते हैं। जैसे ही स्टिमुलेशन होता है, मतलब इंपल्स आती है या सिग्नल आता है, तो उस समय पर उस पर्टिकुलर जगह पे, उस पर्टिकुलर स्पॉट पे, जिस जगह पर इंपल्स आ रही है उसको हम पर्टिकुलर स्पॉट बोल रहे हैं, उस पर्टिकुलर जगह पर सोडियम अंदर आने लगता है। क्यों? क्योंकि उस जगह की जो मेम्ब्रेन है वो ज़्यादा परमिएबल हो जाती है सोडियम के लिए। ठीक है, ऐसा हो गया। फिर क्या होगा, जब जब सोडियम अंदर आ जाएगा, जब ये सोडियम इनवर्ड मूव कर जाएगा, तो ऐसी मेम्ब्रेन को हम डीपोलराइजेशन या डीपोलराइज मेम्ब्रेन कहते हैं। फिर से सुनो, पहले पोलराइजेशन है मतलब बाहर पॉजिटिव है। क्यों है पॉजिटिव? क्योंकि बाहर सोडियम ज्यादा है। फिर जैसे ही स्टिमुलेशन आएगा, सिग्नल आएगा या इंपल्स आएगी, तो उसकी मेम्ब्रेन परमिएबल हो जाएगी सोडियम के लिए, सोडियम अंदर आ जाएगा। और ऐसी जगह को हम डीपोलराइजेशन बोलते हैं और इस स्टेट को हम बोलते हैं एक्साइटेड रीजन। इस जगह को हम क्या बोलते हैं? एक्साइटेड रीजन बोलते हैं। जिस पॉइंट पर स्टिमुलस था, जिस पॉइंट पर स्टिमुलस था वो क्या हो गया, जिस पॉइंट, सॉरी सही बोल रहा हूं, जिस पॉइंट पर अभी स्टिमुलस आया है, मतलब जो मेम्ब्रेन अभी कैसी हो गई है, पोलराइज से डीपोलराइजेशन जहां हो गया है, अब वो अगली जगह पे न्यूरॉन पहुंचाएगा, अगली वाली साइड पे, मतलब ये है, ये वाला जो न्यूरॉन है इसमें यहां पर इंपल्स आई है, तो यहां से अब इधर जानी है, तो ये वाला पार्ट इस वाले पार्ट के लिए एक तरह से स्टिमुलस है। फिर जब इंपल्स यहां आ जाएगी तो वो इधर जाएगी, तो ये वाली इसके लिए स्टिमुलस हो जाएगी, ऐसे ही आगे पहुंचता जाएगा। ठीक है, अच्छा फिर क्या होगा, जो अगली वाली है वो डीपोलराइज हो जाएगी, जो अगली वाली है वो डीपोलराइज जाएगी और पुरानी वाली को रीपोलराइज करना पड़ेगा। पुरानी वाली को हमें क्या करना पड़ेगा, रीपोलराइज करना पड़ेगा। और वो कैसे होगा, वो होगा जब सोडियम आयन को आप वापस बाहर भेजोगे, लेकिन सोडियम तो गुस्से वाला है, वो कह रहा है मैं तो बाहर नहीं जाऊंगा, तो उसकी पिटाई होगी। पिटाई मतलब एटीपी का खर्चा होगा। अगर सोडियम बाहर नहीं जा रहा है तो उसको हम जानबूझ के भेजेंगे एटीपी खर्च करके, और प्रोसेस का नाम है सोडियम पंप। प्रोसेस का नाम है सोडियम पंप, और ये एक एक्टिव प्रोसेस होता है। ठीक, आप क्या बताओगे, जब इंपल्स आ रही होती है तो सोडियम पैसिवली अंदर आ जाता है, क्योंकि बाहर ज्यादा है, ज्यादा से कम की तरफ आ जाएगा। ठीक, अच्छा जब सोडियम को रिपोलराइजेशन के समय पे वापस भेजना होता है तो वो ऐसे नहीं जाता, उसको भेजने के लिए एनर्जी लगती है, वो एक एक्टिव प्रोसेस है, और ये जिस मेथड से जाता है उसे बोलते हैं सोडियम पंप। यही चलता रहता है, पहले पोलराइजेशन, फिर डीपोलराइजेशन, फिर रिपोलराइजेशन, फिर पोलराइजेशन, फिर डीपोलराइजेशन, फिर रिपोलराइजेशन, ये एक साइक्लिक प्रोसेस चलता रहता है। इसी को बोलते हैं transmission of nerve impulse. I hope यहां तक आपको क्लियर हो गया होगा। इसके आगे हम नेक्स्ट वीडियो में देखें। Till then thank you so much बच्चों, bye bye, take care, have a nice day.